हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC channel में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, बहुत दिनों से मुझे कमेंट सेक्शन में भी एक ऐसी रिक्वेस्ट आ रही थी, सर क्या स्टॉक मार्केट में अभी फ़िलहाल प्रेजेंट मार्केट में कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी है जिससे हम लोग अगर रिस्क उठाते तो बहुत ही गजब का पैसा छाप सके। सो दोस्तों, मैं ज़रूर कहना चाहूँगा ऐसी अपॉर्चुनिटी ज़रूर है, बट जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि अगर वो दाव सही लग गया तो करोड़पति, वरना सीधा रोडपति, मतलब ऐसे ही पकड़ लेना। अगर चल गया आपका ये दाव, कौन सा दाव मैं अभी आप लोगों को यहाँ पे बताने वाला हूँ, बहुत ही गजब की चीज़ें मैं आप लोगों को बताऊंगा, बट यहाँ पे प्रॉब्लम भी क्या है वो भी मैं दिखाऊंगा, मतलब दोनों चीज़ें हो जाएगी। बट जैसे आप लोगों ने पूछा कि कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी है तो डेफिनेटली ऐसी अपॉर्चुनिटी हज़ारों मिल जाएगी आप लोगों को मार्केट में, कुछ ना कुछ होते रहता है। सोमवार के दिन मार्केट चलेगा, मंगलवार के दिन चलेगा, अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी, अपॉर्चुनिटीज़ जाएंगी। सो ऐसी एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी यहाँ पे आपको दिख सकती है। एंड अगर आपका दाव सही गया तो डेफिनेटली आप लोगों को बहुत बड़ा पैसा भी यहाँ पे आराम से आप लोग बना सकते हो। बट अगर हम लोग जैसे सोच रहे वैसे नहीं हुआ तो फिर आप लोग इतने बड़े जाल में फंस जाओगे, मतलब पूरा कैपिटल भी उड़ सकता है। मतलब इतना खतरनाक ये दाव यहाँ पे आप लोग चाहते हो तो खेल सकते हो, आपकी मर्जी में, कोई आपको रिकमेंडेशन देने के लिए ये वीडियो नहीं बनाया है। तो चलिए दोस्तों, एग्जैक्टली ये अपॉर्चुनिटी कहाँ पे है और ये कौन सा ऐसा खतरों की खिलाड़ी वाला खेल है कि अगर सही लग गया तो बहुत बम्पर पैसा, एंड अगर गलत गया तो फिर कैपिटल भी खतरे में। सो उसी के बारे में हम लोग जिक्र यहाँ पे करने वाले हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट बात बताना चाहूँगा, जैसे कि दोस्तों आज के दिन का ये वीडियो आप लोगों ने जरूर देखा होगा, अगर नहीं देखा तो वापस देख लेना एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। बहुत सारे लोग वीडियो लाइक भी करते बट शेयर नहीं करते। बाकी रिटेल इन्वेस्टर को भी पता चलना चाहिए दोस्तों कि खुद का पोर्टफोलियो कैसे बनाया जाता है। अननेसेसरीली बीस तीस हज़ार रुपया मार्केट में इसका लिया जाता है। सो आप लोग भी इसको देख सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पे मिल जाएगी, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आप लोगों को इसका लिंक मिल जाएगा। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर, एंड यहाँ पे जो दाव बताया जा रहा है कि जो इतना बड़ा अगर आपको दाव खेलना ही है, जुआ ही आप लोग चाहो तो बोल सकते हो। जुआ क्यों बोलते हैं आप पता है, जुआ और मतलब स्टॉक, बहुत सारे लोग स्टॉक मार्केट को सट्टा बाजार भी बोलते हैं, बट बोलते हैं ना इसमें बहुत बड़ा एक अंतर है। अगर आप लोग किसी चीज़ के ऊपर बेट करते हो जिसका कंट्रोल बोलते हैं ना विदाउट स्टडी करना, तो उसको जुआ बोलते हैं। कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो कि अगर हो गया नहीं हो गया, जिसका कंट्रोल हमारे हाथ में ही नहीं है, तो उसको जुआ बोलते हैं। बट कुछ चीज़ें ऐसी होती है जिसको आप स्टडी करके चलोगे तो उसको जुआ नहीं बोलते, हम लोग कह सकते हैं उसको रिस्क मैनेजमेंट भी आप कह सकते हो, उसको रिस्क कम करना भी बोलते हैं। सो दोस्तों अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो एक बहुत बड़ा यहाँ पे एक ऐसा सेक्टर है आप लोग बोल सकते हो, या फिर एक ऐसी कंपनी है जो कि बहुत बड़ी लॉसेस में चल रही है, हम कह सकते हैं बहुत ज़्यादा दिक्कतों में चल रही है। बट दोस्तों यहाँ पे शायद से फ्यूचर में कुछ अच्छा होने की शायद से हम लोग यहाँ पे बात कर सकते हैं।
सो, बहुत सारे लोग बोलेंगे सर एग्जैक्टली बोलने की कोशिश क्या कह रहे हो, तो दोस्तों यही बताने की कोशिश करूंगा कि अभी की प्रेजेंट गवर्नमेंट, यस दोस्तों प्रेजेंट गवर्नमेंट आप सभी लोगों को पता है उनके कुछ प्लान्स होते हैं कि हमें ये करना है, हमें वो करना है, राइट, ये चीज़ें लानी है, वो चीज़ें लानी है। तो दोस्तों उसी में प्रेजेंट गवर्नमेंट में एक बहुत बड़ा यहाँ पे उनका एक प्लान है एंड वो है डाइवेस्टमेंट का। यस, डाइवेस्टमेंट का प्लान। डाइवेस्टमेंट मतलब बिल्कुल अपोजिट, इन्वेस्टमेंट मतलब आप लोग पैसा डालते हो, डाइवेस्टमेंट मतलब आप लोग पैसा निकालते हो। सो दोस्तों ये डाइवेस्टमेंट का एक उनका बहुत बड़ा प्लान है एंड ये लास्ट टाइम जो इनका प्लान था उससे भी बड़ा प्लान उन्होंने इस ईयर यहाँ पे रखा हुआ है। सो दोस्तों डाइवेस्टमेंट मतलब हम लोग कह सकते हैं गवर्नमेंट डाइवेस्टमेंट कहाँ करेगी, जहाँ पे उनका मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट है। एंड गवर्नमेंट का इन्वेस्टमेंट कहाँ पे, पीएसयू में। यस दोस्तों अगर आप लोग देखोगे पीएसयू मतलब public sector undertaking in India, मतलब बोल सकते हो कि पब्लिक का पैसा, ऐसा भी आप चाहो तो बोल सकते हो, नाम में ही लिखा है पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग। सो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा पीएसयू कैसे चल रहे हैं सभी लोगों को पता है, बहुत ही हालत खराब है। बहुत सारे लोग बोलते हैं सर आप पीएसयू के अगेंस्ट क्यों हो? देखिए कुछ पीएसयू है जो कि एक्सेप्शनल है, जो कि अच्छा कर रहे हैं। बाकी अगर आप मैक्सिमम देखोगे, चलो मैं एक एग्जांपल दिखा देता हूँ, ओएनजीसी बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, आगे आप लोगों को समझ में आएगा। अभी पकड़ लेते हैं ओएनजीसी कितना आप चल रहा है, सत्तर रुपये पे। चलो आ जाते हैं यहाँ पे, ये देखिए ये क्या है, ओएनजीसी वर्सेस मार्केट, ठीक है। ओएनजीसी दस परसेंट डाउन, मार्केट बारह परसेंट अप, तीन महीने की बात है। छः महीने की बात कर लेते हैं, ओएनजीसी सात परसेंट डाउन, निफ्टी फोर्टी टू परसेंट के रिटर्न्स। एक साल की बात कर लेते हैं, निफ्टी साढ़े छः परसेंट के रिटर्न, ओएनजीसी forty five percent down. पाँच साल की बात कर लेते हैं, देखिए पाँच साल लंबा पीरियड होता है, Nifty sixty five percent return, ONGC fifty two percent negative return. So दोस्तों हम कह सकते हैं कि पीएसयू की हालत भी यहाँ पे हम लोग को खराब देखने को मिलती है। हालत मतलब कंपनी खराब नहीं है, पैसे का प्रॉपरली मैनेजमेंट नहीं होता है, प्रॉपरली डिसीजंस नहीं होते, उसके कारण हम लोग गुड गवर्नेंस देखने को नहीं मिलता है। इसके कारण ये हालत हम लोग को पीएसबी में भी देखने को मिल रहा है एंड पीएसबी में भी, बैंकिंग स्टॉक में भी। सो दोस्तों यहाँ पे बड़ा दाव कौन सा है? सो दोस्तों दाव यही है कि सरकार यहाँ पे प्लान बना रही है कि वो अपनी हिस्सेदारी यहाँ से निकालने वाली है, मतलब जो उनका कंट्रोलिंग स्टेक है उससे वो कम करेगी। कंट्रोलिंग स्टेक मतलब वही दिखाना चाहूँगा। सो दोस्तों ये है कौन सा ओएनजीसी का शेयर होल्डिंग पैटर्न। अभी मेजॉरिटी स्टेक किसके पास है, promoters, and highest promoter holding देखना, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया मतलब गवर्नमेंट के पास सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा के शेयर है। मैं सिर्फ एग्जांपल बता रहा हूँ, इसको एग्जैक्टली इसी वे में पकड़ने मत लेना कि सिर्फ मैं ओएनजीसी की बात कर रहा हूँ। मतलब सरकार यहाँ पे क्या कर रही है कि अपनी हिस्सेदारी फिफ्टी वन परसेंट से फिफ्टी परसेंट से यहाँ पे कम करने वाली है, कंट्रोलिंग स्टेक यहाँ पे कम करने की यहाँ पे बात हो रही है। सो डेफिनेटली हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं, जो यहाँ पे हम लोग बोलते हैं ना कि कंपनियां यहाँ पे प्राइवेट हो रही है, सरकार कंपनियां यहाँ पे बेच रही है। सो अगर ऐसा हो जाता है तो शायद से ये जो कंपनियां आज हम लोगों को मार्केट ऑल टाइम हाई होते हुए भी नीचे देखने को मिल रही है, शायद से उनमें हम लोग को बड़ी रैली आते हुए देखने को मिल सकता है। एंड जैसे मैंने कहा दोस्तों ये पॉसिबिलिटी वाली बातें हैं, कि अगर सरकार ऐसा करती है, क्योंकि सरकार ने कहा है कि वो मैक्सिमम डाइवेस्टमेंट करने की ओर यहाँ पे फोकस रख रही है एंड बहुत बड़े बड़े कंपनीज उनके हिट लिस्ट में है। पीएसयू की अगर मैं बात करूँ सो दोस्तों ऐसे कंपनीज जो कि अभी अभी भी पिटे हुए हैं, अगर ऐसे कंपनी में अगर कोई निवेश करता है एंड अगर सरकार ये जो बात बोल रही है वो अगर फ्यूचर में सच हो जाती है तो डेफिनेटली ये STOCK आज सत्तर पे है, बट फ्यूचर में आप लोगों को ये डबल होते हुए भी देखने को मिल सकता है। बट जैसे मैंने कहा बहुत बड़ी रिस्क है। क्यों बड़ी रिस्क है? सो दोस्तों ऐसा ही एक STOCK है जहां पे डाइवेस्टमेंट की बातें लगभग एक साल से चल रही है और उस STOCK का नाम है बीपीसीएल। यस दोस्तों, सरकार करना तो चाहती है बट इतने आसानी से हो नहीं रहा है एंड फिलहाल आप देख सकते हैं 383 पे ये STOCK देखने को मिल रहा है। सो बीपीसीएल की अगर हम लोग शेयर होल्डिंग की बात करें पैटर्न की, तो आप देख सकते हैं प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया 52%, 53% है। सो वो भी यहाँ पे बेचने की कोशिश यहाँ पे कर रहे हैं। सो जैसे मैंने कहा कि अगर वो सक्सेसफुल हो जाते हैं प्रॉपरली तो डेफिनेटली हम लोग को एक अच्छी खासी रैली देखने को भी मिल सकती है। बट अगेन ट्विस्ट कि सिर्फ सरकार हिस्सेदारी बेच के काम नहीं चलेगा, सामने का इन्वेस्टर भी उतना ज़बरदस्त होना चाहिए। जैसे कि बीपीसीएल के शेयर में अगर मैं आपको दिखा दूं, हम लोगों को लगातार गिरावट देखने को मिल रही है। ये गिरावट मतलब क्यों, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है दोस्तों, देख लेना। यहाँ पे मैं एक चार्ट पैटर्न दिखाना चाहूँगा पाँच साल का। अभी आप देख रहे हो ये पाँच साल का बीपीसीएल यहाँ पे चल रहा था। अभी ये इतनी बड़ी जंप क्यों? क्योंकि सरकार ने बोल दिया हम लोग बीपीसीएल में हमारा स्टेक यहाँ पे कंट्रोलिंग स्टेक बेच रहे हैं। मतलब आप देख सकते हो कि ये जंप इसी के वजह से, बट बाद में आप लोग देख सकते हैं वापस गिरावट क्यों है, क्योंकि इसका डाइवेस्टमेंट को देरी हो रही है। उसी के साथ साथ सिर्फ डाइवेस्टमेंट करके प्लान नहीं चलेगा। आप देख सकते हैं पाँच दिन का चार्ट पैटर्न लगभग चार सौ बीस के करीब था, आज थ्री एट्टी के करीब है। ऐसा क्यों? डाइवेस्टमेंट के लिए प्लान चल रहा है फिर भी, क्योंकि यहाँ पे जैसे मैंने बताया कि जो प्लेयर्स यहाँ पे आने वाले उसमें ना तो रिलायंस इंडस्ट्री है, ना ही अगर हम लोग बात करें सऊदी अरेमको है, ना ही ब्रिटिश पेट्रोलियम है। मतलब जो बड़े प्लेयर्स एक्सपेक्ट कर रहे थे वो कोई है ही नहीं। वेदांता यहाँ पे आ चुका है। सो दोस्तों ये जैसे मैंने कहा कि बहुत ही एक टफ डिसीजन है यहाँ पे। एग्जैक्टली जैसे मैं बोलता हूँ स्टॉक मार्केट में कोई फिक्स चीज़ नहीं होती कि ऐसा होगा तो वैसा ही, कि चलो सर ने बोल दिया था कि सभी कंपनीज के डाइवेस्टमेंट होंगे सभी, मतलब अभी और ऐसे बहुत सारी कंपनी, अभी गेल पे भी आप देख सकते हो उनका भी हिस्सेदारी सरकार के पास है, भेल की भी बात करें तो वो भी सरकार के पास है, सेल की भी बात करें, ये मैं सिर्फ एग्जांपल दिखा रहा हूँ। ऐसे बहुत सारी कंपनीज है। अगर आपको पीएसयू यहाँ पे देखने हैं, ये देखिए लिस्ट में आपको दिखाना चाहूँगा, ये देखिए कितने सारी कंपनीज है, आईओसी है, एनटीपीसी है, कोल इंडिया है, पावर ग्रिड है, उसी के साथ साथ बीपीसीएल है, पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन है, उसी के साथ साथ भारत निगम भी है, उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें एचपीसीएल है, गेल है, राइट। ऐसी कंपनियां सरकार की देखने को मिल रही है। उसी के साथ ये देखिए सब कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, एचपीसीएल है, सीआईएल है, कोल इंडिया भी है। ये सारी कंपनियां की अगर हम लोग बात करें, कॉन्कॉर है, ये सारे पीएसयू, मतलब सरकार के पास इनकी हिस्सेदारी बहुत ज़्यादा है। सो दोस्तों कौन से कंपनी में यहाँ पे सरकार हिस्सेदारी बेचेगी वो सबसे पहले देखना पड़ेगा। लगभग पहले तेईस पीएसयू की बात सरकार यहाँ पे कर रही थी, वो हम लोगों को पता होनी चाहिए। एंड उसके बाद इवन दो वो सरकार हिस्सेदारी बेचे तो क्या वो वैसे प्लेयर्स आएंगे जहाँ पे प्लेयर्स मतलब मार्केट यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहा है, वरना कोई छोटा मोटा प्लेयर अगर यहाँ पे आ जाता है तो वापस हम लोगों को गिरावट देखने को मिल सकती है। सो दोस्तों इसीलिए मैंने कहा कि ये बहुत बड़ा रिस्की दाव है जो कि यहाँ पे बहुत सारे लोग प्ले करने की कोशिश कर रहे हैं। अगर सही गए तो डेफिनेटली एक ज़बरदस्त तेज़ी उनको यहाँ पे मिल सकती है, बट अगर यहाँ पे वो गलत गए तो उनका पैसा बहुत ही बुरी तरीके से क्या हो जाएगा, ब्लॉक हो जाएगा। मतलब कैपिटल जो डाला होगा उसको भी निकालना शायद से मुश्किल यहाँ पे हो सकती है। सो दोस्तों यही मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ आप लोगों को कि जो लोग पूछ रहे थे क्या मार्केट में ऐसी अपॉर्चुनिटी, अपॉर्चुनिटी ज़रूर है, आप देख सकते हो, बट ये खतरों आग के साथ खेलने की बराबर है। सही गया तो डेफिनेटली कॉलर टाइट हो जाएगी, बट अगर गलत गए तो सीधा बहुत बड़ा प्रॉब्लम आपको देखने को मिल सकता है। सो मेरा कोई रिकमेंडेशन नहीं कि आप लोग इस तरीके के स्टंट करो, बट जो लोग करना चाहते हैं, आग के साथ खेलना चाहते हैं, कुछ लोग होते हैं रिस्क टेकर होते हैं, सो डेफिनेटली आप चाहो तो इसके बारे में विचार कर सकते हो, बट ये बहुत लंबा खेल रहेगा कि सरकार अभी हिस्सेदारी कब बेचेगी एंड उसके बाद के भी क्या प्लानिंग रहेगी वो भी देखना बाकी रहेगा। एक बीपीसीएल बेचने के लिए इनको इतना टाइम लगा है, सो सोच लेते हैं कि बाकी तेईस कंपनी का डाइवेस्टमेंट की बातें कर रहे हैं तो क्या वो इतना आसानी से होगा। सो ये सारा खेल आप लोगों ने समझने के बाद यहाँ पे डिसीजन लेना चाहिए। सही गए तो पैसा मिलेगा, गलत गए तो पैसा पूरी तरीके से ब्लॉक भी हो सकता है। सो ये इतना बड़ा खेल हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और जैसे मैंने कहा कि सिर्फ ये एक दो कंपनी नहीं, ऐसे बहुत सारी कंपनीज है। सो ये आपके ऊपर है कि क्या आप लोगों को ये आग के साथ खेलना है भी या नहीं। जैसे मैंने आप लोगों को बताया जितना बड़ा रिस्क लोगे उतना बड़ा रिटर्न भी आप लोगों को मिल सकता है। बट वापस कहना चाहूँगा कि फ्यूचर अनसर्टन है, बहुत ही ज़्यादा अनसर्टन है। कोई भी यहाँ पे हम लोग यहाँ पे बात बोल ही नहीं सकते कि आगे यहाँ पे क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, राइट। अभी बोल रहे हैं डाइवेस्टमेंट से, फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बताना चाहूँगा बीपीसीएल में डाइवेस्टमेंट की बात हुई, ऐसी तेज़ी आ गई, बाद में बोलते कि नहीं होगा करके, डिफिकल्ट होगा करके सडनली गिरावट। अभी देख लेना जिन लोगों ने पैसा सिर्फ डाइवेस्टमेंट के लिए अटका है वहाँ पे, वो तो बुरी तरीके से फंस गए। सो यही कहना चाहूँगा कि टेम्पररी चीज़ के लिए बहुत बड़ा नुकसान भी यहाँ पे आप लोगों को हो सकता है, बट येस यहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी भी शायद से क्रिएट भी हो सकती है। सो सारी ये चीज़ें हैं ना दोस्तों, ये इफ़ कंडीशन वाली है, मतलब मैं कुछ गारंटी के साथ बोल ही नहीं सकता कि सरकार क्या डिसाइड करेगी उनके ऊपर है। और जैसे मैंने कहा कि ये चीज़ें इतनी आसान नहीं होने वाली, राइट। अपोजिशंस भी रहेंगे, एम्प्लॉयज़ भी रहेंगे, क्योंकि एक बीपीसीएल का डाइवेस्टमेंट करने के लिए भी कितना अपोज यहाँ पे हो रहा है, राइट। उसी के साथ साथ सामने वाले पार्टीज भी आनी चाहिए। सो बहुत कुछ पॉलिटिक्स भी हम लोग को देखने को मिलता है। सो ऐसे सिचुएशन में अगर आप लोग जाना चाहते हो तो आपकी मर्जी। मैंने सिर्फ आपको अपॉर्चुनिटी बता दी जिस टाइप के कमेंट्स आपके यहाँ पे आ रहे थे, जो कि बिल्कुल सही है, ये रिस्क वाली बातें हैं। सो अगर आप चाहते हो तो ऐसी बातें यहाँ पे कर सकते हो। मतलब पीएसयू जो STOCKS है, जो मैंने अभी आप लोगों को लिस्ट बताई, उसमें आप चाहो तो निवेश करके बैठ जाना। अगर सरकार का डिसीजन आपके फेवर में आ जाता है, डाइवेस्टमेंट हो जाता है जल्द से जल्द, तो ये कंपनियां ज़रूर आपको अच्छा खासा रिटर्न दे पाएगी। अगर नहीं हुआ तो इंतज़ार ही करते बैठना पड़ सकता है।
सो आई आशा करता हूँ दोस्तों एक यूनिक टॉपिक आप लोगों को सीखने को कुछ यहाँ पे मिला होगा। तो वापस कहना चाहूँगा, मुझे ऐसा लगता है कि एक रिटेल आम आदमी ने इस चक्कर में पड़ना नहीं चाहिए। यूजुअली चाहे वो STOCK कितने भी भागे, वो भागते हुए एक अच्छे लगेंगे, अरे काश मैंने किया होता, बट वो काश तभी अभी लगता है, अभी आप में हिम्मत है क्या वो करने का, तो नहीं है ना, तो छोड़ दीजिए, कोई बात नहीं। सो, जैसे ही मैंने आप लोगों को बताया कि आप चाहो तो, जैसे मैं कहता हूँ कि कोई लोग रहते हैं सर हम लोग रिस्क लेना पसंद करेंगे तो क्या करें, तो एक एक शेयर खरीद लीजिए, ये आपके ऊपर है। सीखने के लिए दोस्तों, सीखना कोई बुरी बात नहीं होती है। और एक एक शेयर में क्यों बोलता हूँ, बहुत सारे लोग बोलते हैं सर एक शेयर खरीद के क्या मिलेगा, ब्रोकरेज भी, मैं एक शेयर सीखने के लिए बोल रहा हूँ। जब आप एक शेयर खरीदते हो ना तो कंपनी के मैसेजेस आते हैं, मेल आता है, आप लोग थोड़ा सीरियस हो जाते हैं। अगर आप लोग ऐसे हवा में बोल दोगे ना तो फिर आप में वो सीरियसनेस नहीं रहेगा। तो इसलिए मैं आप लोगों को बोलता हूँ एजुकेशन के लिए। अभी वेदांता भी, भी मैंने आपको दो शेयर खरीदने के लिए बोले थे, एक डीलिस्टिंग हो जाती है तो पार्टिसिपेट करने का, एंड एक शेयर ऐसे ही रख, रख देने का, एक साल बाद दे देने का, अगर डीलिस्टिंग हो जाती है तो फिर आपको एक्सपीरियंस मिलता है। सो ये सारी चीज़ें मैं एजुकेशनल पर्पज़ से बोल रहा हूँ। कोई बड़ा अमाउंट इन्वेस्ट मत कर लेना, खुद को हर्षद मेहता मत समझ लेना कि यस मैं कुछ तो बड़ा कर दूंगा। मैं वाकई में आप लोगों को प्रैक्टिकल बातें बता रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे जोश में होते हैं। सो होश से काम लेना है दोस्तों, इतना ही मैं आप लोगों को बोल सकता हूँ। सो आई आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।